नमस्कार दोस्तों मैं हूं मंदार और आप सबका स्वागेत है मेरे चैनल इट्समाइटेक में आज के इस वीडियो में हम मिक रोबोट वैक्यूम मॉप पी इस रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर के कुछ शॉट कमिंग्स या शॉट फॉल्स को जान लेंगे अगर बॉक्स में आने वाली हम ऐसे सेरिस को देखे तो हमें इस मशिन के साथ कोई भी में प्रेश नहीं मिलता है जो जनरली सारे कॉम्पेटेटर्स प्रोवाइड करते हैं क्योंकि किसी भी रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर में सबसे पहले खराब होने वाला नहीं बिस्माप ना मिलने के बाद्ग इसे खरिदने के बाद जल्दी ही हमें इसके लिए अलग से मसे से खर्च करने पड़ेंगे यह multi floor support नहीं करता है तो अगर आपका घर एक से ज्यादा floor से बना है तो यह मॉप आपको काम में नहीं आएगा उसी के साथ अगर आप चाहते हैं कि एक ही मॉप आप multiple residence में use करें तो यह भी आप नहीं कर सकते यह इनों ने जिस price range में इंट्रोडूस किया है जो कि 25,000 है उस range में कोही भी robot यह feature support नहीं करता है और बहुत से robot तो laser mapping और map based app control भी support नहीं करते हैं लेकिन अगर यह possible है तो मैं चाहता हूँ कि MI इसको एक over the air update डे और multifloor map support डे तो दोस्तों अगर हमें मारी क्यों में जाना है तो कुछ और problem मुझे ऐसी लगी पहली चीज एमाय की जो यह glossy finish की जो choice है वो काफी मैं के सकता हूँ hard to maintain है क्योंकि glossy होने के कारण इसके उपर बहुत जल्दी dust static energy से attract हो जाती है और air है तो भी वो attract हो जाते है तो दोस्तों हाला कि normal day to day cleaning floor की यह अच्छी तरह से कर लेता है लेकिन अगर आपके floor पे ऐसी कु में साफ नहीं कर पाता है और तब उसको साफ परने के लिए हमें manually clean करना पड़ता है या फिर multiple times उसे क्लीन करने के लिए लगाना पड़ेगा जनरल cleaning cycle में साफ नहीं कर पाता है इफेक्टिवली और एक बात ऐसी वर्थ मेंशनिंग है कि इस robotic vacuum cleaner को कोई भी remote control नहीं दिया गया है जो कि infrared पे चले या Wi-Fi पे चले तो अगर इसकी normal remote control feature माने कि अगर हमें इसे manually control करना है तो उस feature के लिए हमें app का सहारा लेना पड़ता है और जो over the air चलती है तो उसमें कहीं बार मुझे delays मिली और यह scope of improvement जरूर है MI के लिए उसी के साथ मैं चाहता हूं कि हर बार जब इसके अंदर mopping attachment लगी है हमें यह remind करता है कि इसमें mopping attachment है है और आप इसे निकाल दे ना सिर्फ यह हमें इदर इसे वाइस थू बोलता है लेकिन अगर आम notification देखे तो यहां भी वो clearly remove the water tank and mop बोलता है टेक्निकली जहां तक मेरा नौलेज है इसकी यह पिछली तरफ context होने के कारण नीचे के mopping surface से इसको कोई भी फरक नहीं पढ़ने वाला है मुझे यह नहीं समझता कि यह annoying notice MIQ दे रहा है और यह ज्यादातर annoying है तब जब 90% इंडियन हाउस होल्ड इसे mopping feature के साथ ही यूज करने वाले है तो आप अगर इसको रोकना चाहते है तो आपको overall total ही इसके sound notifications को बन करना पड़ता है और एक बात यह है इसका जो charger दिया गया है उसके अंदर कोई भी wire management के लिए सुवीदा नहीं दी गई है जो कि इसके कई बाकी competitors देते हैं और एक बात जो मेरे ध्यान में आई है वह यह है कि यह robotic vacuum cleaner अगर हमारे पड़े जमीन तक touch होते है उन पड़ों को भी यह object की तरह ट्रीट करता है हमारा robot वह कोने की सफाई छोड़ देता है और एक इसका of law यह है कि जबी भी हम इसे start करते हैं यह थोड़ा सा इदर बाहर आके एक पेरिमिटर स्वीप करता है कहीं भी जाने के पहले अगर आप solid furniture या solid objects जैसे की यह chair इदर से हिला है या इस खाली जगा पे मैं एक और solid object रख दूँ हाला कि नॉर्मल furniture से फरक नहीं पड़ता है जैसे की चेयर या टेबल लेकिन अगर आप कोई solid furniture इसके आजू-बाजू के एरिया में रख दो जहां पे यह डॉक्ट है और इसकी डॉकिंग पोजिशन है तो यह खुद की position के बारे में कंफ्यूज हो जाएगा और most probably काम नहीं करेगा यह मैंने खुद experience किया है दोस्तों इसके जो टू-इन-वन dust compartment है उसमें भी डिजाइन फ्लाव है मैं आपको दिखाता हूँ अगर आप इसकी dust compartment देखे जो कि सिर्फ वैक्यूम के लिए है तो इस filter को निकालने के बाद आप देख सकते है कि यहां पर यह एक fine mesh filter है इससे यह मदद होती है अगर आपके घर में pets है तो उनके बाल directly जाके filter को चोक नहीं करते है उसी के साथ साथ लिंट जो जमीन पर रहता है वो भी filter को चोक नहीं करता है लेकिन आप अगर इसका 2-in-1 dust compartment देखे तो इधर इस टाइप क पर देख सकते है यह जो आपका हेपा filter है वह इस प्रकार से यह fine lint से चोक हो जाता है तो इसे हर बार हमें साफ करने के लिए ब्रश का प्रयोग करना पड़ता है जिससे कि इसकी life कम होने वाली है तो यह भी एक चीज जानने लायक है दोस्तों अगर carpet cleaning के बारे में बात करे पहली चीज यह है कि इसमें dedicated carpet detection mode नहीं है बहुत से machines जब carpet के उपर जाते है तो खुद बखुद उस carpet को detect करते हैं खुद के suction power को maximum कर लेते हैं इससे फायदा यह होता है कि carpet अच्छी तरह से साफ हो जाते हैं उसके साथ दूसरी चीज यह है इस robotic vacuum cleaner में भले ही no go zones दी गई है लेकिन no mopping zones हम dedicatedly assign नहीं कर सकते हैं selectively ऐसे area चूद नहीं सकते हैं जहां पे हमें mop नहीं करना है तो अगर आपके पास carpet है और आप पूरे घर को साफ करने के लिए लगाते हो तो आपको उस carpet को no go zone में डालना पड़ता है और उन्हें फिर manually अलग से clean करना पड़ेगा और मैं कहना चाहूंगा वह सिर्फ इस particular robotic vacuum cleaner के बारे में नहीं है लेकिन वह सारे robotic vacuum cleaners के लिए अपला होता है वह यह बात है कि इन्हें पूरे घर में चलाने के पहले यह सुनिश्चित करना पड़ता है कि सारी जगाहों से आपके पास अगर soft cloth doormats भी है और hard doormats नहीं है जिनक में फसने वाला है कि नीचे गिरे हुए चीजे जैसे की कपड़े बड़े कागज इन्हें मैनियोली उठाए उसी के साथ साथ अगर wired headphone जैसी चीज नीचे गिरी है तो हो सकता है कि इसका main brush उसे अंदर खीचे और यह खीचते वक वो डैमेज हो जाए इस भी बात का ध्यान करना पड़ता है कि हमारे घर में कहीं भी लूज वायरिंग नहीं हो जबी भी हम इस robotic vacuum cleaner को चलाना है तो उसके पहले हमें पूरे घर का एक सर्वे करना पड़ता है मैंने इस प्रका से दर्वाजा खुला रखा है कि ऐसी सारी चीजे जिससे इसको तकलीफ हो या जिसमें यह अटक जाए उन्हें बाजू करना पड़ता है और आखरी में जो सबसे जरीरी बात है वो यह है कि एमाए इंडिया की सारी जो पॉलिसीज है जब वो प्रोड़क्ट बेचते हैं और उनकी जो ऑनलाइन सपोर्ट है वो मेरी ओपिनियन में प्रो कस्टमर नहीं है और मैं समझता हूं कि एमाए इंडिया को अगर लॉंग टर्म बिजनेस करना है तो यह आटिट्यूड बदलना पड़ेगा और यह मैं मेरे एक्सपिरियंस से कह रहा हूं तो एमाए एक्स्लूजिव प्रोड़क्ट को खरि हो जाएगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आप समझी गए होंगे कि इस पर्टिकलर मॉडेल में कौन-कौन सी छोटी खामिया मौजूत है तो अब आप एक इनफॉर्म डिसीजन ले सकते हैं इसे पर्चेस करने के पहले मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पस हुआ हुआ है